Hello students, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे trick to draw structure of nitrogen bases. Nitrogen base के स्ट्रक्चर काफ़ी कॉम्प्लेक्स होते हैं, तो इस वीडियो में कुछ ट्रिक सीखेंगे जिससे आसानी से स्ट्रक्चर ड्रॉ कर सकेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। नाइट्रोजन बेस दो प्रकार के होते हैं, एक purine और दूसरा pyrimidine. First purine and second pyrimidine. और हमारा जो purine है वो दो प्रकार का होता है, पहला एडेनिन और दूसरा गुआनिन। और जो pyrimidine है वो तीन प्रकार का होता है, साइटोसिन, यूरासिल और थायमिन। तो अब हमें ड्रॉ करना है purine और pyrimidine का स्ट्रक्चर। तो याद रखिएगा जो purine है वो है बाइसाइक्लिक स्ट्रक्चर और जो pyrimidine है वो है मोनोसाइक्लिक स्ट्रक्चर। तो इसे कैसे याद रखेंगे? तो यहाँ ध्यान से देखिए कि एडेनिन और गुआनिन के लास्ट में नाइन वर्ड आ रहा है, यानी कि इसमें होगा नाइन मेंबर्ड रिंग स्ट्रक्चर। और pyrimidine में क्या लिखा हुआ है? यहाँ लिखा हुआ है सी यू टी कट, यानी कि इस नाइन मेंबर्ड स्ट्रक्चर में राइट साइड के पार्ट को कट कर देना है, तो बनेगा सिक्स मेंबर्ड स्ट्रक्चर। दूसरा चीज़ जो हमें देखना है वो है नाइट्रोजन। तो purine के पास चार नाइट्रोजन है जो कि वन, थ्री, सेवन और नाइन पोजीशन में है, जबकि pyrimidine के पास केवल दो नाइट्रोजन है। तो इसे कैसे याद रखें? तो देखिए यहाँ पर डाई लिखा हुआ है यानी कि दो, और उसके बाद एन लिखा हुआ है यानी कि दो नाइट्रोजन, वन और थ्री पोजीशन पर। तो सबसे पहले हम सीखेंगे स्ट्रक्चर ऑफ एडेनिन। तो याद रखिएगा एडेनिन मीन्स एड एमीन, यानी कि हमें इस नाइन मेंबर रिंग स्ट्रक्चर के हेड पोजीशन पर यानी कि सिक्स्थ पोजीशन पर एमीन ग्रुप को ऐड कर देना है, तो हमें एडेनिन का स्ट्रक्चर मिल जाएगा। हमारा दूसरा purine है गुआनिन। तो गुआनिन मीन्स गो एमीन, यानी कि ये जो एमीन ग्रुप जो पहले सिक्स पोजीशन में था वो कहाँ चला जाएगा? वो चला जाएगा टू पोजीशन पर, गो एमीन। और यहाँ गो में ओ लिखा हुआ है यानी कि ऑक्सीजन जुड़ जाएगा सिक्स पोजीशन पर। तो इस तरह से हमें मिल जाएगा गुआनिन का स्ट्रक्चर। अब हमें ड्रॉ करना है pyrimidine. तो pyrimidine कौन कौन से हैं? साइटोसिन, यूरासिल और थायमिन। तो इसमें सिक्स मेंबर्ड स्ट्रक्चर होगा। अब करना क्या है कि इस स्ट्रक्चर के टू पोजीशन पर ऑक्सीजन लगाना है, तो सभी स्ट्रक्चर में टू पोजीशन पर ऑक्सीजन लगा देंगे। अब इसमें भी वही प्रोसेस रिपीट करना है। तो साइटोसिन के हेड पोजीशन पर एन एच टू ग्रुप लगा देंगे, यूरासिल के हेड पोजीशन पर ऑक्सीजन लगा देंगे। अब बच गया थायमीन। अब थायमीन का स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है। तो यूरासिल और थायमीन के स्ट्रक्चर में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, तो इसमें वही यूरासिल का स्ट्रक्चर कॉपी कर देना है और फाइव पोजीशन पर मिथाइल ग्रुप लगा देना है। तो इस तरह से हम सभी नाइट्रोजन बेसेस के स्ट्रक्चर को आसानी से ड्रॉ कर सकते हैं। अगर आपको ये ट्रिक पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.